जब भी मैं Premature Hair Greying से रिलेटेड कोई भी वीडियो शेयर करती हूँ तो आप में से बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि एक बार जो बाल सफ़ेद हो गए वो वापस से काले नहीं हो सकते, जबकि ऐसा नहीं है। देखिए, Premature Hair Greying एक होती है और एक होती है mature hair greying. Premature hair greying वो होती है जिसमें कि आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं। मतलब कि आजकल आपने देखा भी होगा कि बाल बहुत सारे लोगों के 10 साल 12 साल में ही सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं, तो वो होता है Premature Hair Greying. और एक होता है mature hair greying. Mature hair greying का मतलब ये है कि अब आपकी एज हो चुकी है और आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन अब कम बनेगा। लेकिन Premature Hair Greying और मैच्योर हेयर ग्रेइंग दोनों में फ़र्क होता है। Premature Hair Greying को आप ट्रीट कर सकते हैं, जो बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं वो वापस से काले हो जाते हैं। खुद मेरे साथ ऐसा हुआ है और अभी आप मेरे बाल देख रहे हैं पूरी तरीके से काले हैं। आपको सफ़ेद बाल नज़र नहीं आ रहे होंगे, लेकिन फिर भी मेरे अभी भी कुछ बाल सफ़ेद हैं। मैं अभी आप लोगों को अपने बाल दिखा देती हूँ। आप देखिए, इधर साइड थोड़े मोड़े बाल सफ़ेद है मेरे, ज़्यादा नहीं है। देखिए, जो मेरे बाल सफ़ेद थे वो वापस से काले हो चुके हैं। आज की वीडियो में जो रेमेडीज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, अगर आप कंसिस्टेंटली फॉलो करते हैं तो आपके सफ़ेद बाल, समय से पहले सफ़ेद बाल वापस से काले हो जाएंगे, Premature Hair Greying की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, तो आपका हेयर ग्रेइंग का प्रोसेस है वो भी डिले हो जाएगा। ये रेमेडीज इतनी पावरफुल हैं और नेचुरल रेमेडीज बहुत पावरफुल होती हैं, बस आपको कंसिस्टेंट रहना होता है और आपको अपनी डाइट का ख्याल रखना होता है। डाइट का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ Ashwagandha smoothie शेयर करने वाली हूँ। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी यूजफुल वीडियो शेयर करती हूँ हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड, ताकि आपको 100% रिजल्ट मिले ही। तो अगर आप नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आपको इस तरीके की वीडियोस देखने में बहुत इंटरेस्ट है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को आप जहाँ जहाँ शेयर कर सकते हैं शेयर करिएगा और मुझे अप्रिशिएट करने के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। बेसिकली मेलानिन दो तरीके के होते हैं, एक होता है इयोमेलानिन और एक होता है फियोमेलानिन। जो इयोमेलानिन होता है यही हमारे बालों को काला बनाने का काम करता है। जब इयोमेलानिन ज़्यादा बनता है तो हमारे बाल काले होते हैं, अगर फियोमेलानिन ज़्यादा बनता है तो हमारे बाल ब्लॉन्ड होते हैं। जैसे यूरोपियन लोगों के होते हैं बाल ब्लॉन्ड होते हैं, वाइट वाइट टाइप के होते हैं ना, बहुत ही लाइट शेड होता है बेसिकली। हम लोगों की तरह उन लोगों के बाल काले नहीं होते हैं, तो उन लोगों के हेयर फॉलिकल में ज़्यादा फियोमेलानिन बन रहा होता है।
ईओमेलानिन का प्रोडक्शन बहुत ही कम हो रहा होता है। जो hair mask आप देख रहे हैं ये आपके हेयर फॉलिकल में ईओमेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करेगा और आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाने का काम करेगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इस hair mask को कैसे बनाना है।
इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको फ्रेश चुकंदर लेना है। चुकंदर के अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ख़त्म करते हैं। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बहुत ही ज़्यादा Premature Hair Greying की प्रॉब्लम होती है। अगर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हेयर फॉलिकल में से ख़त्म हो जाएगा तो Premature Hair Greying की आधी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। इसके अंदर एक नेचुरल पिगमेंट है जो हमारे बालों को मिलता है, तो हमारे बालों में मेलानिन का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। तो आपको क्या करना है कि चुकंदर को अच्छे से ग्रेट कर लेना है। ग्रेट करने के बाद इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लीजिए। इसका बेसिकली हमें जूस लेना है। तो जूस मैंने निकाल लिया, अब इसको मैं साइड में रखती हूँ। अब हम लोग गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे आपको एक पैन रखना है स्टील का, इसमें आप पानी डालिए। इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ऐड होने वाले हैं जो आपके बालों को नेचुरली काला बनाने का काम करते हैं। गैस पे मैंने एक पैन रख दिया, उसमें पानी डाल दिया। अब इसमें आपको कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करने हैं। जो पहला इंग्रेडिएंट है वो है कलौंजी सीड। कलौंजी सीड आपके बालों को काला बनाने में बहुत इफेक्टिव होता है। कलौंजी सीड में एक नेचुरल पिगमेंट होता है जो आपके बालों को मिलता है और आपके बालों में मेलानिन का प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगता है, जिससे आपके बाल काला होना शुरू हो जाते हैं। Premature Hair Greying को ट्रीट करने में ये बहुत इफेक्टिव है। हेयर लॉस भी कंट्रोल करता है, स्कैल्प में जो भी इन्फेक्शन होता है उसको ट्रीट करता है, क्योंकि इसके अंदर anti bacterial, anti fungal, anti inflammatory property होती है। बालों को रिग्रो करने में बहुत इफेक्टिव है। अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल कभी भी इतने नहीं झड़ेंगे कि आपको बाल्डनेस की प्रॉब्लम हो। देखिए, जो कलौंजी ऑयल होता है वो कलौंजी सीड से ही बनता है। मतलब इसके सीड में बहुत सारे नेचुरल ऑयल्स होते हैं, मॉइस्चराइजर्स होते हैं जो आपके बालों को बहुत ही अच्छे से कंडीशन करने का भी काम करते हैं। ये आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करने का काम करता है, बालों को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आपको दो तीन चम्मच के बराबर कलौंजी सीड ले लेना है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है एक छिलका, और ये है प्याज का छिलका, लेकिन आपको रेड वाली अनियन का ही छिलका लेना है। देखिए, अनियन के छिलके के अंदर बहुत सारा सल्फर पाया जाता है। जैसे अनियन के अंदर सल्फर होता है उसी तरीके से इसके छिलके में भी बहुत सारा सल्फर होता है जो आपके बालों को रिग्रो करने का काम करता है। इसके अंदर एक नेचुरल पिगमेंट है जो आपके बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देता है। अगर यूज़ करेंगे तो बाल वापस से काले हो जाते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है कॉफ़ी। कॉफ़ी के अंदर बहुत सारा कैफीन होता है जो कि आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट करता है और हेयर ग्रोथ प्रमोट करता है। साथ ही साथ ये आपके बालों में मेलानिन को प्रोड्यूस करने में बहुत इफेक्टिव है, जिसकी वजह से Premature Hair Greying की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है, बाल नेचुरली काले होना शुरू हो जाते हैं। साथ ही साथ ये आपके बालों को मैनेजेबल बनाने का काम करता है, डिटॉक्सीफाई करता है आपके स्कैल्प को। ये आपके बालों को एक नेचुरल कलर देने का काम करता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग इसे एज अ डाई भी यूज़ करते हैं। लेकिन ये ब्लैक हेयर में उतना पता नहीं चलता, जिसके बाल ब्लॉन्ड होंगे उसके बालों में ये ज़्यादा अच्छे से पता चलता है।
काले बालों को ये और ज़्यादा काला बनाने का काम करता है बेसिकली। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है फेनुग्रीक सीड। फेनुग्रीक सीड के बहुत सारे फायदे हैं। फेनुग्रीक सीड आपके बालों को झड़ने से भी रोकता है, रिग्रो भी करता है। आप इसे एज अ Conditioner भी यूज़ कर सकते हैं, एज अ क्लींजर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये आपकी स्कैल्प को बहुत ही अच्छे से एक्सफोलिएट करता है। म्यूसिलेज कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है इसके अंदर, तो ये आपके बालों को रिपेयर भी करता है, एज अ Conditioner भी काम करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ड्राई आंवला। यहाँ पे आप Amla Powder का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आंवला आपके बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। ये आपके बालों का पिगमेंट लॉस रोकता है, जिससे आपके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते। जो बाल सफ़ेद हो गए हैं, अगर आप इसका रेगुलरली यूज़ करेंगे तो बाल वापस से काले भी हो जाते हैं, क्योंकि ये मेलानिन को रिप्रोड्यूस करने में मोस्ट पावरफुल रेमेडी है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये ऑप्शनल है, बहुत सारे लोगों के पास ये नहीं होगा तो मत यूज़ करिएगा, छोड़ दीजिएगा। जिसके पास है वो लोग इसे ज़रूर यूज़ करें। और ये है वॉलनट का कवर। वॉलनट का जो छिलका होता है, अखरोट का जो छिलका होता है ना, ये वही है। देखिए, अखरोट का छिलका आपके बालों में एक पिगमेंट प्रोड्यूस करता है, जिससे आपके बाल काले होते हैं। तो ये आपके बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। हम लोगों ने चुकंदर का जो जूस निकाल के रखा हुआ था, जो सबसे पहले प्रोसेस मैंने किया था, चुकंदर को ग्रेट करके उसको निचोड़ के रखा हुआ था जो, वही इसमें डाल देना है आपको। अब इसको अच्छे से बॉईल करना है। आपको तब तक बॉईल करना है जब तक कि ये रिड्यूस होके हाफ नहीं हो जाता, ताकि सारी चीज़ों का एसेंस इस पानी में आ जाए। ठीक है, तो आपको इसको अच्छे से बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद हमें इसे तुरंत यूज़ नहीं करना है। अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है तो इसे आप तुरंत भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पूरे एक दिन के लिए इसे भिगो के ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी बन के तैयार होगी। तो अच्छे से इसको बॉईल कर लिया है मैंने। ये रिड्यूस होके जब हाफ हो जाएगा तब हमें क्या करना है कि गैस बंद कर देना है और इसे ढक देना है, रात भर के लिए छोड़ देना है। उसके बाद जो भी प्रोसेस करना है वो नेक्स्ट मॉर्निंग करना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आपको क्या करना है कि इसके अंदर जो भी वॉलनट का कवर है उसको निकाल लेना है। देखिए, वॉलनट का कवर बहुत ज़्यादा टाइट होता है तो ये जल्दी ग्राइंड नहीं होगा। हो सकता है कि आपका ग्राइंडर ही ब्रेक हो जाए, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसको अच्छे से एक एक निकाल लीजिए और निकाल के इसको फेंक दीजिए, क्योंकि इसका जो भी एसेंस है वो तो पानी में आ ही चुका है। हमने इसको अच्छे से बॉयल भी किया है और रात भर भिगो के भी रखा है, तो इसको फेंक दीजिए। बाकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको अच्छे से आपको ग्राइंडर में डाल देना है और इसको ग्राइंड करके एकदम बारीक सा पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद हमें मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन भी कर लेना है, ताकि जो भी रेजिड्यू हैं, जो भी स्मॉल पार्टिकल्स हैं वो सारे निकल जाएं, हमें एकदम जेल जैसी कंसिस्टेंसी मिल जाए। और जो जेल जैसी कंसिस्टेंसी होगी ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होगी। जब आप इसको अपने बालों में और स्कैल्प में लगाएंगे तो आपके बालों में स्कैल्प में कुछ भी फंसेगा नहीं, बहुत ईजिली रिमूव हो जाएगा। आपका ज़्यादा पानी भी खर्च नहीं होगा, ना ही आपको दिक्कत होगी। ठीक है, देखिए अभी मैंने इसको अच्छे से स्ट्रेन भी कर लिया है। अब अपने साफ सुथरे बालों में इसको अच्छे से लगा लेना है। पूरी स्कैल्प कवर करिए, फिर बालों की लेंथ में लगाइए। लगा के इसको दो घंटे के लिए छोड़ना है। उसके बाद आपको शैम्पू का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल वाटर से अपना हेयर वॉश करना है।
ज़्यादा गर्म पानी नहीं रहना चाहिए। जब आप ठंडी के दिन में स्पेशली हेयर वॉश करते हैं तो बहुत गर्म पानी का इस्तेमाल मत करिएगा ठंडी की वजह से। गुनगुना पानी होना चाहिए या हल्का सा ठंडा होना चाहिए, ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। पानी के टेम्परेचर का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। जब बहुत गर्म पानी होता है तो हमारे बालों का जो नेचुरल ऑयल होता है वो वाइप ऑफ हो जाता है हेयर वॉश करते वक्त।
साथ ही साथ कुछ सर्टेन विटामिन्स मिनरल्स होते हैं, अगर आप उनको कंज्यूम नहीं करते, डाइट के थ्रू अपने बॉडी को नहीं देते ना, तो उससे भी आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं, क्योंकि कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन के लिए आपको चाहिए ही होते हैं। जब तक वो न्यूट्रिएंट नहीं मिलते हैं तब तक आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन अच्छे से नहीं बनता और बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। साथ ही साथ ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। अगर आपके हेयर फॉलिकल में ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है तो, तो उससे भी बाल समय से पहले सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। इसीलिए आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छी सी Ashwagandha smoothie शेयर करने वाली हूँ। ये जो आप स्मूदी देख रहे हैं ये टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। आमतौर पे अश्वगंधा टेस्ट में उतना अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये जो स्मूदी है ना ये बहुत अच्छी है। इसमें सिर्फ अश्वगंधा नहीं है, अश्वगंधा को कंज्यूम करने के लिए अश्वगंधा को किस तरीके से आप कंज्यूम कर पाएँ, क्योंकि बहुत कड़वा होता है, ये स्मूदी बनाई है मैंने और ये स्मूदी आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। देखिए अश्वगंधा के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं और बहुत ही रिच सोर्स होता है ये एंटीऑक्सीडेंट का, जिसकी वजह से आपके बाल समय से पहले सफ़ेद भी नहीं होते हैं और आपके बाल वापस से काला होना शुरू हो जाते हैं।
Ashwagandha smoothie को बनाने के लिए सबसे पहले आपको दो तीन चम्मच के बराबर ओट लेना है। इसे पानी में भिगो के एटलीस्ट दो घंटे छोड़ देना है, क्योंकि ओट के अंदर एंटी न्यूट्रिएंट होते हैं जिसका ख़त्म होना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब नहीं होंगे। साथ ही साथ अगर आप ओट को भिगोएंगे नहीं तो ये जल्दी डाइजेस्ट नहीं होगा, इसीलिए ओट को भिगोना बहुत ज़रूरी है खाने से पहले। अब देखिए ओट के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो आपके बालों को काला होने में हेल्प करेंगे, जैसे कि calcium, magnesium, vitamin B six, iron, protein, carbohydrate, potassium. ये सारे जो न्यूट्रिएंट हैं ये आपके बालों को काला होने में भी हेल्प करेंगे और ग्रो होने में भी हेल्प करेंगे। अभी आपको क्या करना है कि इसका जो पानी है, जिस पानी में हमने ओट को भिगोया है वो पानी फेंक देना है, क्योंकि उस पानी में एंटी न्यूट्रिएंट हैं जो कि हमारे किसी काम के नहीं है, तो उन्हें फेंक देना है और जो ओट है इसी का हमें इस्तेमाल करना है। अब देखिए इसको स्वीटन करने के लिए, इसको टेस्टी बनाने के लिए और ज़्यादा न्यूट्रिशियस बनाने के लिए कुछ इंग्रेडिएंट और ऐड होंगे। जो पहला इंग्रेडिएंट ओट के अलावा मैं ऐड कर रही हूँ वो है डेट यानी खजूर। खजूर के अंदर बहुत सारा आयरन, प्रोटीन और इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो हमारे बालों को काला भी बनाते हैं। हमारे शरीर में जो आयरन की डिफिशियंसी होती है, जो आयरन की कमी होती है, उसको ख़त्म करते हैं। अगर आयरन की कमी हो गई तो बाल सफ़ेद भी हो जाते हैं, झड़ते भी बहुत ज़्यादा हैं। और खजूर बहुत ही रिच सोर्स होता है आयरन का, तो ये हमारे शरीर में होने वाली आयरन की कमी को दूर करने का काम करेगा। यहाँ पे मैंने दो तीन खजूर लिया है। अगर आपके पास खजूर नहीं है तो आप छुहारे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छुहारे को आप रात भर पानी में भिगो दीजिए, जब वो सॉफ्ट हो जाता है सुबह, तब उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट हमें यूज़ करना है और वो है अश्वगंधा। अश्वगंधा एक आयुर्वेदिक औषधि होती है जिसके अंदर एक विशेष तरीके का एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कि Premature Hair Greying को ख़त्म करने का काम करता है। ये हमारे हेयर फॉलिकल्स को नरिश करता है और बालों को झड़ने से रोकता है। हेयर ग्रोथ में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है और आपके बालों के लिए बहुत ही कमाल का होता है। इसके अदर हेल्थ बेनिफिट भी होते हैं, जैसे कि ये हमारे हार्मोन्स को बैलेंस करने का काम करता है। इतना पावरफुल है कि ये कैंसर सेल्स को भी किल करने का काम करता है। अगर आप इसे कंज्यूम करेंगे सर्टेन रेशियो में सही तरीके से तो देखिएगा आपको कैंसर की भी बीमारी नहीं होगी। स्ट्रेस को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है तो भी ये आपको शुगर कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो आपको एक चम्मच के बराबर अश्वगंधा लेना है, छोटे वाले चम्मच से एक चम्मच, ठीक है। और इस स्मूदी को आपको डेली कंज्यूम नहीं करना है, हफ्ते में दो तीन दिन मैक्सिमम। अब इसमें आपको एक बनाना ऐड करना है। बनाना के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं, जैसे कि बायोटिन का ये बहुत अच्छा सोर्स होता है, पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, आयरन का भी ये बहुत अच्छा सोर्स है। तो आपको एक अच्छे से पका हुआ बनाना ले लेना है। अब इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंडर में डालना है, इसमें थोड़ा सा पानी डालना है और अच्छे से ग्राइंडर में इसकी स्मूदी बना लेनी है। इसको स्ट्रेन नहीं करना है, पूरे फाइबर के साथ आपको इसे कंज्यूम करना है। अगर आप इस ड्रिंक को हफ्ते में दो तीन दिन कंज्यूम कर लेते हैं तो देखिएगा आपके बालों के लिए ये बहुत अच्छा होगा। लेकिन इस ड्रिंक को आप कंटिन्यू रखिएगा। याद रखिए हफ्ते में सिर्फ दो तीन दिन ही इसे कंज्यूम करना है, डेली नहीं कंज्यूम करना है। दो तीन दिन मोर देन सफिशियंट है। और लेकिन बस आप इस ड्रिंक को कंज्यूम करते रहिएगा, कंटिन्यू रखिएगा। आप बीच बीच में छोड़ देंगे तो आपको उतना फ़ायदा नहीं मिलेगा। अब इस ड्रिंक को आपको बिना स्ट्रेन किए पूरे फाइबर के साथ कंज्यूम कर लेना है। ये ड्रिंक आपके बालों को काला भी बनाएगा और साथ ही साथ हेयर लॉस भी स्टॉप करेगा, हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम भी खत्म करेगा।
तो Premature Hair Greying से बचने के लिए जो बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं उन्हें वापस से काला बनाने के लिए दोनों चीज़ें आपको करनी है। ये जो hair mask है इसको अपने बालों में लगाना है कंसिस्टेंटली, हफ्ते में दो बार एटलीस्ट, और इसको आपको पूरे साल फॉलो करना है। देखिए Premature Hair Greying को ट्रीट करना और समय से पहले जो बाल सफ़ेद हो गए हैं उन्हें काला बनाना इतना आसान नहीं होता है, टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। इसीलिए मैंने बोला कि इसको लगातार एक साल आप फॉलो करिए। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा बायोटिन हेयर सीरम शेयर किया है और एक बायोटिन ड्रिंक शेयर किया है जो आपके बालों को रिग्रो भी करता है, बालों की थिकनेस को भी इंक्रीज करता है। यहाँ पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।